हाँ जी, good morning, good morning everyone. So कैसे आप सब लोग? I hope अच्छी हो गए। ठीक है, तो गुड मॉर्निंग करते हैं जी अपना स्टार्ट सेशन को। हम्म आ, मैं तो टाइम पे था यार आज, ठीक है। सो, मैं तो बिल्कुल टाइम पे था, लेकिन हमारे ये एडिटर साहब जो है ना, ये लेट आए हैं, मैं नहीं आया लेट, मैं बिल्कुल जो है टाइम पे था। <laughs> ओके ठीक है जी, चलिए जी करेंगे हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। आ, ये मैं ना आ, <laughs> अच्छा काफ़ी लोग ये बात करते हैं कि आ, ये टी शर्ट का कलर ये वो, भाई इन चीज़ों में मत ध्यान दिया करो, पढ़ाई के ऊपर ध्यान दो। इतना तो मैं नहीं ध्यान देता कि आज मैं क्या पहन रहा हूँ, ठीक है। I know, मतलब ठीक है, एक क्रेज़ होता है, एक अलग टाइप का क्रेज़ होता है, अच्छा भी लगता है जब आप ऐसा बोलते हो। आ, मैं आज वैसे येलो ही पहनने वाला था और मैं जल्दी जल्दी में बस ये टी शर्ट पहन के आ गया कि <laughs> चलो चलते हैं, ठीक है, लेट हो रहे थे। और करते हम अपने सेशन को स्टार्ट। <laughs> हाँ <laughs> ओके, तो आज हमारा सेशन है जी सेट नंबर थर्टी फोर है <clears throat> सेट नंबर थर्टी फोर, और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal, ठीक है। सो जैसा कि आप लोग जानते हैं, प्लस आप मुझे इन डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हो। सो, इस लेक्चर की पीडीएफ जो होती है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलती है। Telegram channel doctor Vipan Goyal के नाम से ज्वाइन कर लीजिए, और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, dr vipan goyal के नाम से, और कहीं पे भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। And the next one is the कि हमारे दो कोर्सेज हैं जी, पेड कोर्सेज हैं। आज इसका लास्ट डे है आठ अक्टूबर, ठीक है, आठ अक्टूबर है आज, तो आप परचेज़ कर लीजिए। जिन्होंने परचेज़ करना है, जिन्होंने अपनी प्रेपरेशन को आप एक नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जाना है, वो आप इस कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं। तो पहला आज हमारा gs course है, ये हमारा थियरी कोर्स है। अगर आप बिल्कुल भी बिल्कुल बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, आप बिल्कुल ये वाला कोर्स लीजिए। अगर आपको थोड़ा बहुत भी तैयारी है और प्लस आप एक अलग लेवल की, एडवांस लेवल की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप ये टेन थाउजेंड एमसीक्यू वाला कोर्स लीजिए, क्योंकि इसके अंदर मैं एमसीक्यू डिस्कस कर रहा हूँ चैप्टर वाइज, ठीक है। और कल इसके अंदर बेस्ट 500 का आ, सेट फोर डल गया था, आज फाइव डल जाएगा। मैं इंस्टाग्राम पे भी और टेलीग्राम पे भी आपको शेयर करता रहता हूँ सारी चीज़ें कि हाँ किस में क्या चल रहा है, किस में क्या चल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हो। और चलिए जी, अब इन कोर्सेज़ को आप परचेज़ कहाँ से कर सकते हो वो बता देता हूँ आपको।
StudyIQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, चाहे प्ले स्टोर से डाउनलोड करो या इसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। सारे जितने भी लिंक्स होते हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाते हैं। तो आपको करना क्या है, जैसे आप खोलोगे तो होम पेज के ऊपर आपको यहाँ पे नजर आएगा बेस्ट सेलिंग कोर्स, ठीक है। यहाँ पे आएगा व्यू ऑल का बटन, जैसे व्यू ऑल का बटन दबाएंगे ये gs course आपको तीसरे चौथे नंबर पे दिखेगा और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको लास्ट में दिख जाएगा। तो इन दोनों कोर्सेज को परचेज करके आप अपनी प्रेपरेशन को एक नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जा सकते हो, ठीक है। तो प्रेपरेशन कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दबा के पढ़िए, मैं तो यही चाहूँगा। तो यहाँ पे चलते हैं जी, आज हमारे क्वेश्चंस हैं, तो मैं एक देख लूँ। हाँ जी चलिए जी, मैं देखिए जो भी आपने मेरे से बात करनी होती है ना वो बिल्कुल क्लास के एंड में किया करो, क्योंकि मैं नहीं देख पाता ऐसे इतने एकदम से। जो भी आपने मुझसे पूछना होता है ना बिल्कुल क्लास के एंड में पाँच दस मिनट में हमेशा रहता हूँ, लेकिन आप उस टाइम पे कोई पूछता ही नहीं है, को, कोई भी चीज़ मेरे से पर्सनली भी वैसे भी कोई कुछ पूछता ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए फिर मैं चला जाता हूँ। तो मैं पाँच मिनट देता हूँ लास्ट में, अगर आपने मेरे से पर्सनली कुछ पूछना है तो। स्टार्ट करो जी इन क्वेश्चंस को, फटाफट इसके आंसर लगाने की कोशिश करो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, सबसे ज़्यादा जो एलिमेंट है वो अर्थ क्रस्ट के अंदर कौन सा मिलता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन, कौन सी ग्रंथि को आप मास्टर ग्लैंड कहते हैं। अच्छा, अब से जो है हमारे जो क्विज होंगे वो मैं दिन में क्विज जो है आपके ट्वेंटी लूँगा, ठीक है। ट्वेंटी क्विज होंगे, दस पहले क्लास को स्टार्ट करने से पहले और दस लास्ट में एंड, जब हमारी क्लास एंड होगी उस टाइम पे, और बीच में हमारे चार ऑप्शन होंगे। ये क्वेश्चन का मैं हिंदी इसलिए नहीं करता होता क्योंकि मैं खुद ही हिंदी में अनुवाद कर देता हूँ, फालतू में इतनी जगह भरते जाओ और फिर ऐसे ऐसे स्लाइड चेंज करते जाओ। तो फटाफट आप आंसर दीजिए। सिगरेट लाइटर के अंदर कौन सी गैस होती है? इलेक्ट्रिक मोटर के अंदर कौन सी एनर्जी किस एनर्जी में कन्वर्ट होती है? कौन सा जो विटामिन है आपका ब्लड को थक्का जमाने में, रक्त का थक्का जमाने में काम आता है, ठीक है। <clears throat> ठीक है जी, बहुत बढ़िया, अगर आंसर आ रहे हैं मैं आपको आंसर बताऊंगा अभी। कौन सी गैस जो है आपके फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ करते हैं? जो इंसेक्ट है वो कौन सा काला अजर जो बीमारी को फैलाता है? वेटलेसनेस कंडीशन जो होती है, वेटलेसनेस का मतलब जब आप हवा में होते हो तो वो वाली कंडीशन जो होती है स्पेस के अंदर आ, क्यों होती है, रीज़न क्या होता है? हमारा जो फंक्शनल यूनिट है किडनी का, वृक्क का, वृक्क का सबसे छोटा यूनिट कौन सा होता है? कोई भी मेटल अगर चमकती है, लस्टर उसके पास है, वो क्यों होती है, ठीक है, ये आपको बताने हैं। इसके दस क्वेश्चन बिल्कुल क्लास के एंड में डिस्कस करेंगे, तो पहले हम यही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Start with the first question. हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए जी क्या कह रहा है। अर्थ क्रस्ट के ऊपर बात पूछ रहा है और उसने पूछा क्या है, मैट एलिमेंट पूछा है, कौन सा एलिमेंट है। सबसे एलिमेंट ज़्यादा कौन सा है भाई, ऑक्सीजन है वहाँ पे, ठीक है। तो ऑक्सीजन एलिमेंट है, कौन सा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एलिमेंट है। दूसरा क्वेश्चन है जी, मास्टर ग्रंथि किसे कहते हैं, मास्टर ग्लैंड किसे कहते हैं? तो बताइए मास्टर ग्लैंड किसे कहते हैं? पिट्यूटरी ग्लैंड को, पिट्यूटरी ग्लैंड पीयूष ग्रंथि जिसे आप कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड पीयूष ग्रंथि जिसे आप कहते हैं।
सिगरेट लाइटर के अंदर जो है वो कौन सी गैस होती है? सिगरेट लाइटर के अंदर गैस होती है ब्यूटेन, ब्यूटेन। और यही क्या है? एलपीजी के अंदर, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस के अंदर। इलेक्ट्रिक मोटर जो है वो कन्वर्ट कौन सी एनर्जी को किस एनर्जी में कन्वर्ट करती है? ये क्या करती है, जब इलेक्ट्रिक मोटर को दबाते हैं तो इलेक्ट्रिक चलती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी टू मैकेनिकल, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। क्लियर? कौन सा विटामिन जो है ब्लड का थक्का जमाने में काम करता है जी? विटामिन के। विटामिन के का दूसरा नाम क्या होता है? फिलोक्विनोन। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए जी, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, फायर एक्सटिंग्विशर में कौन सी जो है आपकी गैस यूज होती है? फायर एक्सटिंग्विशर में तो वो यूज होती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सा इंसेक्ट जो है काला एजर को जो है स्प्रेड करता है? Sand fly. कहाँ पे स्पेसशिप के अंदर जो है वेटलेसनेस वाली सिचुएशन, जहाँ पे आपका भार जो है आपको फील ही नहीं होता, वो कब आता है? ये क्यों होता है सर? ये क्यों होता है? ये रीजन है क्योंकि वहां पे एब्सेंस ऑफ ग्रेविटी होती है, एब्सेंस ऑफ ग्रेविटी, यानी कि वहां पे गुरुत्वाकर्षण नहीं होता, ग्रेविटी नहीं होती। किडनी का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट पूछा है कि कौन सा होता है भाई, तो ये किडनी का स्मॉलेस्ट यूनिट है, यूनिट होता है आपका nephron. Nephron is the smallest unit. एक मेटल जो चमकता है वो क्यों चमकता है? क्योंकि उसके अंदर जो होते हैं इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं। ठीक है, समझ आ गया? हाँ, इलेक्ट्रॉन्स के कारण होता है। तो ये थे आपके आज के क्वेश्चन, जो हमारा क्विज सेक्शन था। अब चलते हैं जी हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो फटाफट इन क्वेश्चंस को लगाने की कोशिश करो, क्या कहता है। और आज आपको हिला दूंगा, मतलब ठीक है, हिलाने का मतलब ये है कि आप कहेंगे सर ये थोड़े से बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन डाले हैं आज आपने। एक्चुअली मैं आ, कुछ क्लासेस से आपने देखा होगा, पिछले कुछ क्लासेस से मैं थोड़े से टिपिकल क्वेश्चन जानबूझ के डाल रहा हूँ, क्योंकि अब आ रहे हैं आपके एग्जाम। ठीक है, पहले वाली आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो चुकी है, जहाँ पे हमने हंड्रेड क्वेश्चंस जो डेली डिस्कस करते हैं हमारे संडे वाली क्लासेस में। इस बार संडे को भी हमारी जो है नौ ए एम, नौ ए एम, नौ बजे, सुबह नौ बजे हमारी बेस्ट हंड्रेड की क्लास होगी, तो ये ध्यान रखना, बेस्ट हंड्रेड की क्लास नौ बजे होगी। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये टिपिकल क्वेश्चन करवाने का रीज़न सिर्फ यही है कि आप थोड़ा सा और तैयार हो जाइए। ठीक है, पहले वाली चीज़ें तो आपको पता ही हैं, लेकिन कुछ टिपिकल क्वेश्चंस में भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए जी क्या कहते हैं, क्वेश्चन है, who among the following is called the founder of Indian atomism? भारतीय परमाणु का जनक किसे कहा जाता है? परमाणुवाद का। बिल्कुल जी, इनको कहा जाता है महर्षि कन्नड़ जी को। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। क्लियर हो गया, महर्षि कन्नड़। अब यहाँ पे कपिल लिखा गया है, महर्षि कपिल। ये जो है, ये कपिल जो है, इन्होंने सांख्य दर्शन बताया था, क्लियर। महर्षि गौतम न्याय, न्याय दर्शन, पतंजलि योगा दर्शन, ठीक है, कन्नड़ आपका हो ही गया। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बन जाएगा, सी ऑप्शन बन जाएगा, क्योंकि इन्होंने पहली बार बताया था dimension, motion, chemical reactions atomic theory के अंदर जैसे होती हैं, तो पहली बार इन्होंने आपको बताया था। तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका? आंसर इसमें आ, क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा। Maharshi Kannada is the correct answer. Maharshi Kannada, Maharshi Kannada the father of atomic theory, father of atomic theory इनको कहते हैं महर्षि कन्नड़ जी को, ठीक है, याद रखिए। चलिए जी अगला क्वेश्चन लगाइए, क्या कहता है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑलरेडी हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। NABARD is associated with, NABARD जो है वो किसके साथ एसोसिएटेड है? पहले तो इसकी full form, National Bank for Agriculture and Rural Development, National Bank for Agriculture and Rural Development, मतलब क्या हो गया कि आपका एग्रीकल्चर भी कर रहा है ये और आपका रूरल डेवलपमेंट भी कर रहा है, और मेनली किसके ऊपर फोकस कर रहा है ये? रूरल डेवलपमेंट के ऊपर। आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बन जाएगा, ग्रामीण विकास के ऊपर। नाबार्ड जो बना था वो 1982 में बना था, 1982 में, ठीक है। और नाबार्ड के जो हेडक्वार्टर हैं वो है कहाँ पे है? मुंबई में। और जी डी चिंतलू, ठीक है, जी डी चिंतलू जो हैं इनके, G D Chintalu, exact name I forgot, actually इनका ऐसा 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 ही नाम है। और चलो कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ इनका नाम क्या है, फुल नेम क्या है। जी डी चिंतलू कुछ ऐसा नाम ही है इनका, मेरे दिमाग से स्किप कर गया। नाबार्ड के वो चेयरपर्सन है इस टाइम पे। नाबार्ड जो है वो 1982 में बना था, ठीक है, और प्लस एक नाबार्ड जो है क्रैफी कार्ड कमेटी की रिकमेंडेशन से, जिसे आप शिवरमन कमेटी भी आप कहते हैं, शिवरमन कमेटी की रिकमेंडेशन से ये आपका नाबार्ड बना था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा। रूरल डेवलपमेंट के लिए ये आपका बैंक है, रूरल डेवलपमेंट के लिए। So this is the bank NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. चलिए जी, what is an organisation's introductory web page? किसी भी संगठन के परिचयात्मक वेब पेज को क्या कहा जाता है? जब भी आप किसी के वेब पेज पे आप जाते हो, हाँ, गोविंदा चिंतला रा, गोविंदा चिंतला राजुलू, ये जो है नाबार्ड के चेयरपर्सन है, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है, फटाफट आंसर लगाने की कोशिश करो। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के वेब पेज को आप क्या कहते हैं, ठीक है, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। कभी भी आप वेब पेज पे आप किसी भी जाते हो तो उसमें सभी चीज़ें लिखी होती हैं, that is called its home page. उसको हम क्या कहते हैं, उसका होम पेज कहा जाता है, होम पेज कहा जाता है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, होम पेज कहा जाता है। So this is the home page, जिसमें उसके media, website layout, H T M L, browser, ये सब चीज़ें होती हैं, कंटेंट, यूजेबिलिटी, एस ई ओ, सब चीज़ें ऐसे देखने को आपको मिलती हैं। So this is the home page, home page इसको कहते हैं। Next, आंसर लगाने की कोशिश करो। नेक्स्ट है तम सोमा ज्योति, तम सोमा ज्योतिर्गमया। तम सोमा ज्योतिर्गमया, ये कथन जो है ये किसके साथ मेंशन किया जाता है, ये किसके साथ जो है आपका मेंशन किया जाता है, बताएंगे ये किसके साथ मेंशन है। और इस वर्ड का मतलब क्या होता है, from the darkness leads to the light. मतलब क्या हो गया, darkness leads to the light. It means कि जब आप डार्क से उठ के आप लाइट में जाते हैं, उस पूरी की पूरी चीज़ को आप ये कहते हैं ट्रांसोमा ज्योतिर ज्योतिर्गमया। <coughs> ठीक है, अब बात यहाँ पे ये आती है कि ये जो कंडीशन होती है ये एक उपनिषद में लिखी हुई है, बृहदारण्यक उपनिषद, जिसे आपको पता है। बृहदारण्यक उपनिषद क्या कहता है भाई, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, जिसमें आत्मा जो है आपका एक शरीर बदल के दूसरे शरीर में जाती है। ठीक है, तो ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल का कॉन्सेप्ट जो है आपका वो इसमें भी लिखा गया है, और इसी में लिखा गया है आपका कि आप जो अंधेरे से उठ के जो है लाइट में जाना। ठीक है, so this is the factor. ये स्टेटमेंट किसमें मिले लिखी गई है जी, उपनिषद में लिखी गई है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और कौन सा, ये कौन सा उपनिषद है, बृहदारण्यक उपनिषद। बंद रखा करो इसको, बृहदारण्यक उपनिषद। ठीक है, और मैंने आपको बताया था कि इसमें ही क्या होता है, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। उपनिषद जो होते हैं, उपनिषद उपनिषद कितने हैं हमारे, 108 हैं। ठीक है, जिसमें एक उपनिषद आपको और याद करना है, मुंडका उपनिषद, जिसमें आपका लिखा गया है सत्यमेव जयते। क्लियर हो गया। एक लिखना है आपने पुराण। पुराण जो है आपका सबसे, पुराण कितने हैं, 18 इन नंबर। ठीक है, महाकाव्य में एक आपका सबसे लॉन्गेस्ट एपिक, सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है, महाभारत। महाभारत को किसने लिखा था, वेद व्यास जी ने लिखा था। महाभारत को रज़म रज़मनामा भी कहते हैं। ये पर्शियन लैंग्वेज में लिखा गया है, अकबर के टाइम पे लिखा गया था। और इसको लिखा था बदौनी ने। किसने, बदौनी ने इसको लिखा था। और महाभारत को आप जय संहिता के नाम से भी आप जानते हैं। ठीक है, और शब्द दर्शन, मैंने जो आपके ये दर्शन कॉन्सेप्ट बताया था, न्याय भी, वो सब चीज़ें इसमें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, सो आंसर इसमें क्या बन जाएगा आपका, A option is the correct answer, A option. Clear हो गया जी आप लोगों को। तो Upanishad is the right one. So this is the prayer. ठीक है, प्रेयर एंड संस्कृत ट्रांसलेशन, ये सब चीज़ें जो हैं इसमें लिखी जाती हैं आपकी। तो ये है जी आपका तसोमो मा ज्योतिर्गमया। ठीक है, ओम शांति शांति ओम। ठीक है, ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट ये है ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल का। नेक्स्ट देखिए जी, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन गलतियां हम पेपर में करते होते हैं इन चीज़ों को जब इतने सिंपल क्वेश्चन हमें दिखने लग जाएं। ठीक है, वो क्यों? क्योंकि हमें देखने को मिलता है यार सिंपल क्वेश्चन आगे और फटाफट टिक करो और आंसर निकालो, और लेकिन उस जल्दबाजी में एग्जामिनर इतना भी बेवकूफ़ नहीं होता कि वो अपना सिंपल इतना क्वेश्चन आपको दे रहा है। ठीक है, वो सिंपल भी देता है तो आपको कन्फ्यूज़ कर देता है, क्योंकि इसने सारी जगह ही ऐसे लिख दी क्या गौतम बुद्ध जी का जन्म जो है वो कहाँ पे हुआ है? गौतम बुद्ध जी का जन्म हुआ था लुम्बिनी के अंदर। कहाँ पे? लुम्बिनी नियर कपिल वस्तु, क्योंकि इसने कपिल वस्तु भी दे दिया। लुम्बिनी में कपिल वस्तु इन नेपाल हुआ था। और इसका मैंने आपको बताया था कि लुम्बिनी के अंदर एक पिलर बनाया गया था जो अशोक ने बनवाया था, that was Rummindei pillar. Rummindei pillar जो है आपका वो अशोक ने बनवाया था, जो गौतम बुद्ध जी का जन्म के बारे में हमें बताता है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका सारनाथ, सारनाथ जो है आपका, सारनाथ वो है जहां पे गौतम बुद्ध जी ने पहला उपदेश दिया था, द फर्स्ट सरमन, पहला उपदेश दिया था। और पहले उपदेश को हम क्या बोलते हैं? धर्म चक्र परिवर्तन, धर्म चक्र परिवर्तन इसको बोला जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर लिखा हुआ है बोध गया, बोध गया वो जगह है बिहार के अंदर है ये, ठीक है। और यहाँ पे इनको क्या मिली थी? इनलाइटनमेंट मिली थी। इनलाइटनमेंट का मतलब क्या होता है भाई इसका? इनलाइटनमेंट का मिला, इनलाइटनमेंट वर्ड का मतलब होता है कि जहाँ पे इनको निर्वाण प्राप्ति हुई थी, निर्वाण प्राप्ति हुई थी, क्लियर। और जब इनको निर्वाण प्राप्ति हुई थी तो इन्होंने किसको साक्षी मान के बोला था कि मुझे निर्वाण प्राप्ति हो चुकी है? अर्थ को। अर्थ को इन्होंने जो है आपका साक्षी माना था। जब भी, जब अर्थ को साक्षी माना था ना, तो इन्होंने क्या किया था, एक अपना हाथ ऐसे था और एक हाथ ऐसे था, बिल्कुल नीचे की तरफ, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि भूमि स्पर्श करते हैं, भूमि को स्पर्श करते हैं कि हाँ तुम साक्षी हो कि मुझे निर्वाण प्राप्ति हुई है। तो आपको पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि भूमि भूमि स्पर्शा, भूमि स्पर्श एक मुद्रा है गौतम बुद्ध जी की, तो वो जो मुद्रा है वो किसके साथ संबंधित होती है? तो वो संबंधित है क्या कि जिसमें आपका जो है ट्रांस जो है जब इनको निर्वाण प्राप्ति होती है तब ये बात करते हैं ये वाली। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? D option is the correct answer, Lumbini is the right one. So Lumbini के अंदर इनका जन्म हुआ है, ठीक है, ध्यान रखिए। और चलिए जी आगे क्वेश्चन है, ये बड़ा सिंपल सा, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन कह सकते हो आप ये, ठीक है, क्योंकि ये बुक्स के ऊपर है तो आपको सिर्फ याद ही करना पड़ेगा। किश्वर देसाई की बुक इनमें से कौन सी है? किश्वर देसाई की इनमें से बुक कौन सी है? सिर्फ याद करिए, विटनेस द नाइट, ये बस आपको याद करना है। किश्वर देसाई की बुक, किश्वर देसाई की, सॉरी, किश्वर देसाई की बुक जो है आपका विटनेस द नाइट, बस इतना ही याद रखिए, witness the night, Kishwar Desai. Who is the present president of France? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन डाला है मैंने ये। फ्रांस के प्रेसिडेंट का नाम बताना है, तो फ्रांस के प्रेसिडेंट का नाम है एमिनुअल मैक्रॉन। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। फ्रांस की जो कैपिटल है वो कौन सी है? पेरिस। करेंसी है यूरो। पेरिस किसके हेडक्वार्टर हैं? यूनेस्को के, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation के। यूनेस्को क्या करता है? वो आपका हेरिटेज स्टेटस का कॉन्सेप्ट आपको बताता है। और हमारे दो शहर हैं जो हेरिटेज साइट है हमारे इंडिया में, एक है अहमदाबाद और एक है जयपुर। क्लियर हो गया? सो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, correct answer C option. So Macron. चलिए जी, ओपन डिफिकेशन फ्री का कॉन्सेप्ट आया था। ओपन डिफिकेशन फ्री जब अक्टूबर 2 2019 को किया गया था, कहने का मतलब खुले में शौच मुक्त भारत। तो इनमें से वो कौन सी स्कीम थी जो आपका खुले में शौच मुक्त भारत की बात करता है? तो ये जो स्कीम चलाई गई थी 2014 में चलाई गई थी, 2014 के अंदर, ठीक है, 2 अक्टूबर जो है आपका 2014 में। और ये जो है ये क्या था? स्वच्छ भारत अभियान। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया था। और पहली ओपन डिफिकेशन फ्री जो स्टेट बनी थी वो कौन सी थी आपकी? सिक्किम। सिक्किम जो छत्तीसवां संशोधन 1975 के अंदर अकॉर्डिंग ऐड करके हमने इसको इंडिया में अपनी स्टेटहुड टाइटल दिया, ठीक है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि जो सिक्किम है, सिक्किम की जो जब इसको 1975 में ऐड किया गया था तो Sikkim was the twenty first, twenty two, twenty three, twenty four, ये कौन से नंबर की स्टेट बनी थी? ये मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया जी। तो कौन से नंबर की स्टेट बनी थी? 21वीं स्टेट बनी थी, 22वीं, 23वीं, 24वीं। कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे, नहीं आता लिख लो साइड पे और मुझे बाद में आंसर बताना, और प्लस जो है लिख के लिख लेना अपनी कॉपी में कौन सी स्टेट बनी थी, गूगल कर लेना चाहे। What is open defecation free, जिसमें आपका जो है प्रॉपर तरीके से जैसे गांव वगैरह में ऐसे शौच वगैरह बच्चे वगैरह करते हैं और बूढ़े वगैरह भी चले जाते हैं बाहर, ऐसे ये नहीं करना, क्योंकि अगर होगा ऐसा होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि आपका इन्वायरमेंट प्रॉब्लम होगा, टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम होगा, कम्युनिटी के अंदर बीमारी फैल सकती है। तो इसी कारण ओपन डिफिकेशन फ्री जो है आपको करवाना है, ठीक है। ओपन डिफिकेशन फ्री आपको देश हमने करवाना है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। क्लियर हो गया जी? चलिए जी, सो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है ये। आईएलओ का फुल फॉर्म बताइए। आईएलओ का, आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम है जी, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। ILO international labour organisation. Labour labour day कब होता है आपका? फर्स्ट मई को होता है, ठीक है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन बनी कब थी? 1919 के अंदर, और 1919 के अंदर, और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर हैं। गाय राइडर, गाय राइडर जो है इनके चेयरपर्सन हैं। गाय राइडर अभी इनके चेयरपर्सन है, ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, A option. So this is the international labour organisation, और ये यूएन की ऑर्गेनाइजेशन है क्योंकि यूएन का एक इसमें सिंबल सा बना हुआ है, ठीक है। तो ऐसे पत्ते से ऊपर को जा रहे हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, poverty and un British rule in India जो पुस्तक है वो किसने लिखी थी? ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है और इसी बुक में पहली बार नेशनल इनकम के बारे में, राष्ट्रीय आय के बारे में भी लिखा गया था। और ये किसने लिखी है जी? दादा भाई नौरोजी जी ने। दादा भाई नौरोजी अठारह सौ बानवे के अंदर जो है फिंसबरी से पहली बार हाउस ऑफ कॉमन में जाने वाले पहले व्यक्ति बने थे, इंडियन, पहले इंडियन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में गए थे। क्लियर। दादा भाई नौरोजी को हम grand old man of India भी इनको कहा जाता है। दादा भाई नौरोजी ने आपका 1886 के अंदर कलकत्ता सेशन भी हैंडल किया था और इनका एक सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है 1906। 1906 के कलकत्ता सेशन में ही इन्होंने वर्ड यूज किया था स्वराज।
स्वराज वर्ड इन्होंने यूज किया था। क्लियर, ध्यान रखिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। दादा भाई नौरोजी की एक पुस्तक है रस्त गोफ्तार, रस्त गोफ्तार, और इनकी एक सेक्रेटरी थी जिनका नाम था मैडम बीकाजी कामा, मैडम बीकाजी कामा, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैडम बीकाजी कामा को हम बोलते हैं the mother of the revolutionary in India, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा, दादा भाई नौरोजी। अमर्त्य सेन लिखा गया है, अमर्त्य सेन जी को उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए जो है नोबेल प्राइज मिला था और पहले भारतीय जिनको वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए अवार्ड मिला है। प्रणब मुखर्जी को जो है इनको जो है आपका जो है नोबेल भारत रत्न मिला था और प्लस प्रणब मुखर्जी जो हैं इनका हाल ही में देहांत भी हो गया है, ठीक है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर। तो this is the poverty and un British rule in India पुस्तक जो किसने लिखी है जी? दादा भाई नौरोजी ने, the grand old man of India ने ये पुस्तक लिखी है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। चलिए जी, पहली लोकसभा जिसका टेन्योर जो है छः साल रहा है, पहली लोकसभा जिसका कार्यकाल जो है लगभग छः वर्ष का था। मैंने आपको बताया था एक ही बार ऐसा हुआ था जब लोकसभा का टाइम जो है पाँच साल से छः साल हो गया था, और वो कब हुआ था? इंदिरा गांधी जी के टाइम पे। इंदिरा गांधी जी के टाइम पे 1975 में उस टाइम पे एक इंटरनल इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण, इंटरनल डिस्टर्बेंस आंतरिक विद्रोह के कारण या गड़बड़ के कारण आपकी एक लगी थी वहां पे नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकालीन स्थिति लगी थी, ठीक है। उस टाइम पे ये जो है कार्यकाल चेंज किया गया था, उस टाइम पे कार्यकाल बढ़ गया था और वो कार्यकाल जो है 1971 से 77 तक चला गया था, ठीक है। क्योंकि उस टाइम पे नेशनल इमरजेंसी में ये होता था कि एक साल आपका बढ़ जाता है, लेकिन फिर क्या हुआ था, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट देखने को आपको मिली थी, चवालीसवां संशोधन। चवालीसवां संशोधन में ये इंटरनल डिस्टर्बेंस वर्ड जो है चेंज करके इन्होंने क्या कर दिया था, आर्म्ड रिबेलियन कर दिया था, सैन्य विद्रोह कर दिया था। ध्यान रखना, अब जो है इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण कोई भी नेशनल इमरजेंसी नहीं लगती। जब इंदिरा गांधी जी का टाइम था उस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन थे, फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद थे। लेकिन इसमें लोकसभा का पूछा गया है तो इसमें कौन सी लोकसभा थी, वो पांचवी लोकसभा थी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, ए ऑप्शन बनेगा। पांचवी लोकसभा थी जब इनका जो कार्यकाल है आपका 1971 से 77 चला गया था, पांचवी लोकसभा थी। This is very very important, clear. Fifth Lok Sabha was there, पांचवी लोकसभा। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अकेले लीडर जो हमारे देश के होम मिनिस्टर थे और उनको होम मिनिस्ट्री के टाइम पे ही इनको भारत रत्न मिल गया था। यानी कि जब ये हमारे गृह मंत्र गृह मंत्रालय को कारोबार संभाल रहे थे तभी इनको जो है ये अवार्ड मिल गया था, Bharat Ratna, the highest civilian award मिल गया था, ठीक है। और इनका जो टाइम था वो 1955 से 61 तक का टाइम था। और ये इनको जो मिला था भारत रत्न उन्नीस सौ सत्तावन में मिल चुका था, ठीक है। और कार्यकाल इनका जो है ये 55 से 61 था। और ये कौन थे? जीबी पंत। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। GB Pant was the home minister at that time. Answer इसमें क्या बनेगा आपका? डी ऑप्शन बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Clear. Sardar Vallabh Bhai Patel हमारे देश के पहले होम मिनिस्टर थे, क्लियर, पहले होम मिनिस्टर थे। और plus one more thing is, इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी इनको कहा जाता है। गुलजारी लाल नंदा जो हैं हमारे, जब प्लानिंग कमीशन बना था, प्लानिंग कमीशन के डिप्टी चेयरपर्सन थे ये, डिप्टी चेयरपर्सन। लाल बहादुर शास्त्री जिन्होंने जय जवान जय किसान का नारा दिया था, और इनकी जयंती कब होती है? 2 अक्टूबर को, जिस दिन महात्मा गांधी जी की जयंती भी होती है। क्लियर, याद रखिए सारे कॉन्सेप्ट। आंसर इसमें डी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बन जाएगा, डी ऑप्शन। तो ये है जी the first CM of the first CM of Uttar Pradesh Govind Ballabh Pant. और जो है ये इनका जन्म 10 सितंबर अठारह सौ सतासी में देखने को आपको मिला था, ठीक है। और ये यूपी के सीएम होने के साथ साथ ये जो है आपके होम मिनिस्टर भी रहे हैं। और जो है इनको ऑनर भारत रत्न कब मिला था? इनको ये मिला था उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में, जैसे हमने बात करी थी, जीबी पंत। तो आंसर इसमें बनेगा जी आपका Govind Ballabh Pant. The first governor of RBI is, पहले गवर्नर जो हैं आरबीआई के कौन थे? ठीक है, पहले गवर्नर आरबीआई के कौन थे? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। मैंने हमेशा आपको देखो, आज मैंने आपको वही क्वेश्चन करा रहा हूँ जिसमें आप कंफ्यूज होते हो, जिसमें आपको पता लगता है कि यार शायद ये गलत हो गया, कैसे हो गया ये, ठीक है। तो आरबीआई के गवर्नर कौन थे? आरबीआई बना कब था? फर्स्ट अप्रैल 1935 को, और उसी टाइम पे जो है आपके गवर्नर बना दिए गए थे ऑसबॉर्न स्मिथ। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। आरबीआई 35 में बना था और हेडक्वार्टर वाज उस टाइम पे कोलकाता, कैलकाटा नहीं कहेंगे, Kolkata was the headquarter that time, ठीक है। पर बाद में उन्नीस सौ सैंतीस में इसके हेडक्वार्टर मेन चेंज कर दिए थे कोलकाता से मुंबई के अंदर, क्लियर। सो अब मेन हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। शक्तिकांत दास जो हैं अभी हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं। कमेंट सेक्शन में लिखो ये कौन से नंबर के गवर्नर हैं, 24, 25, 26, 27 कौन से गवर्नर हैं, नंबर लिख के बताइए कमेंट सेक्शन में। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? A option is the correct answer, Osborne Smith. Clear. RBI किसकी रिकमेंडेशन से बना था? हिल्टन यंग कमीशन की रिकमेंडेशन से, हिल्टन यंग कमीशन की रिकमेंडेशन से। और हिल्टन यंग कमीशन कब आया था? 1926 में, 1926 में आया था। आंसर इज वन ऑप्शन। तो ये है जी आपके सर ऑसबॉर्न स्मिथ, दिख नहीं रहा होगा इसलिए मैं इसको फटाफट चेंज करता हूँ, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है।
अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है, during the Neolithic age the earliest evidence of the origin of agriculture. सबसे पहला जो है एग्रीकल्चर जाने के आपका कृषि सबसे पहली बार कहाँ पे हुआ? North west region of the Indian subcontinent. ये एक्चुअली देखने को आपको मिला था आपके पाकिस्तान, जो अभी पाकिस्तान में है, नॉर्थ वेस्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट का part, that is the Mehrgarh. So Mehrgarh के अंदर जो है पहली बार आपके कल्टीवेशन के साइन देखने को आपको मिले थे। क्लियर? आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा right answer. Mehrgarh was the इलाका जहां पे ये सब कुछ देखने को आपको मिला था। आजकल कहाँ, आजकल क्या है वहां पे पाकिस्तान के अंदर है ये वाला इलाका, ठीक है। और आपको बताया था मैंने आईवीसी के अंदर, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर जो है सबसे ज़्यादा मेन फसलें कौन कौन सी होती थी? सबसे ज़्यादा मेन फसलें होती थी वीट और बार्ले, गेहूं और जौ जो है आपकी मेनली देखने को आपको मिलती थी, ठीक है। राइस के साइन भी देखने को आपको मिले थे। राइस के साइन मेनली दो जगह के ऊपर देखने को आपको मिले थे, एक था रंगपुर और एक था लोथल, ठीक है। और यहाँ पे एक याद कर लो, चलो ये बालाकोट मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, Mehrgarh is the correct answer, Mehrgarh is the right one, ठीक है। मेहरगढ़, बस इतना ही याद करो और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है आगे कुछ। आंसर इसमें बी ऑप्शन, ठीक है। सो ये है जी मेहरगढ़ कहाँ पे है, this is the site, this is the site Mehrgarh advanced wheat cotton यहाँ पे देखने को आपको मिल रही है। क्लियर? सो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया और लग जाए, ठीक है। तो यहाँ पे है जी इलाका, नीचे होगा ये, ये क्या हो गया, कहाँ पहुंच गए हम ये? ओके <laughs> ये कुछ और ही पहुंच गए हम आगे, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, बट मैं आपको कर, करवा देता हूँ। ये, ये आ गया जी इलाका, ये इलाका आ गया, ठीक है। ओ एक्चुअली मैं दिखाने में मैं कुछ और ही बटन दबा गया यहाँ पे। हाँ, तो ये है जी आपका, आ, ये है इलाका, ठीक है। हाँ, सो ये वाला इलाका है, ये आपको देख लेना है, थोड़ा सा देख लीजिए क्योंकि अब इतनी मेहनत करी है तो आपको देखना पड़ेगा ये। So this is the this is the वो इलाका जहाँ पे आपका क्या है, दैट इज द मेहरगढ़, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, दिस इज द मेहरगढ़, ये वाला इलाका है मेहरगढ़ वाला, ठीक है। सो चलते हैं जी आगे, सारे आंसर लगा दिए तुमने आगे हैं। अगला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है, रथ यात्रा जो है आपका ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज किया जाता है पुरी के अंदर, उड़ीसा के अंदर जो है ये किया जाता है, ठीक है। तो ये कहाँ, ये किसका है जी? ये है आपका लॉर्ड जगन्नाथ जी का। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, लॉर्ड जगन्नाथ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको और चीज़ बता देता हूँ आपको, उड़ीसा के अंदर दो तीन चीज़ें याद रखो आप। एक तो चिलिका लेक याद रखो, Chilika lake is very important. यहाँ पे आपके आते हैं ऑलिव रिडले टर्टल, ऑलिव रिडले टर्टल, ठीक है, गाहिरमाथा बीच वगैरह के ऊपर। और वन मोर इज द, यहाँ पे आपको याद रखना है आपको उड़ीसा के अंदर क्या है, और बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट था, दिमाग से स्किप कर गया मेरे, चिलिका लेक आपको याद करना था। कुछ आप बताओ कि मैं क्या बोल रहा हूँ, उड़ीसा वाले बताओ जी। <laughs> उड़ीसा वाले बताएं कि क्या क्या है वहाँ पे। आ, हाँ, उद, उदय जो है आपकी उदयगिरी और खंडगिरी हिल्स वहाँ पे देखने को आपको मिलती हैं, ठीक है। चलो मैं आगे आके बताता हूँ, अगर आपको मेरे को दिमाग में आता है कि क्या मैंने एग्जैक्ट बताना था आपको, दिमाग से स्किप कर गया वो पॉइंट अभी बताने वाला था आपको। सो ये चिलिका लेक आपको याद रख लेना है, ठीक है। हाँ, भितरकनिका नेशनल पार्क है, हीराकुंड नेशनल पार्क, हीराकुंड जो है आपका मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है वहाँ पे, उदयगिरी खंडगिरी हिल्स हैं, ठीक है। पैरादीप पोर्ट है, लग गए भाई अब तो उड़ीसा वाले सारे लग गए फटाफट आंसर देने कि हाँ सर ये है ये है ये है। सन टेम्पल कोणार्क है वहाँ पे, ठीक है। मैं सन, सन टेम्पल बताने वाला था आपको, सन टेम्पल कोणार्क के अंदर है, उड़ीसा के अंदर, ठीक है। <laughs> अरे भाई रुक जाओ। <laughs> ओके, उड़ीसा वाले जागो मत, ठीक है, सबको पता लग गया कि हाँ आप उड़ीसा से पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए जी आगे चलते हैं। तो ये है जी आपका जगन्नाथ टेम्पल, जगन्नाथ टेम्पल, ये क्या हो गया? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। <clears throat> बालाकोट जो है ये कहाँ पे है? बालाकोट, ठीक है। सो बालाकोट जो है ये कहाँ पे है, तो पहले आपको इसका मैप दिखाता हूँ आपको, फिर आपको पता लगेगा। So this is the Balakot, ये बालाकोट है, ये इंडिया है, ठीक है, हमारा ये हिमाचल प्रदेश पंजाब वाला इलाका, तो ये इंडिया के बिल्कुल आपके नॉर्थ वेस्टर्न साइड के ऊपर पड़ता है बालाकोट, जहाँ पे मतलब प्रॉपर तरीके से आपका लड़ाई वगैरह भी देखने को आपको मिल गई थी, ठीक है। So this is the Balakot, ये पाकिस्तान वाले पार्ट में आता है, पाकिस्तान वाले पार्ट में, ठीक है। सो देखिए जी इसमें क्या बनेगा। सो ये पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन इंडिया के इंडिया के कहाँ पे पड़ रहा है? नॉर्थ वेस्ट में पड़ रहा है, ठीक है, पाकिस्तान का, हम्म ठीक है। तो इसका आंसर क्या लगाएंगे हम? पाकिस्तान का नॉर्थ वेस्टर्न वाला पार्ट जो है आपका, पाकिस्तान का पश्चिम जो है उत्तर पश्चिम वाला हिस्सा है, इट्स नॉट पश्चिम पश्चिम, इट्स उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम वाला हिस्सा है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, Balakot, B option is the correct answer, ठीक है, बी ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा। तो दिस इज द बालाकोट। चलिए जी, अच्छा एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ, this is the Pulwama, this is the Pulwama, Jammu Kashmir के पास, श्रीनगर के पास, ठीक है। This is the Kargil and this is the line of control, Ladakh, Ladakh के अंदर ले ले वाला पार्ट है, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
इनमें से कौन सा ऐसा दिन है जो हम फिक्स नहीं है कि हम उसी दिन सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, उसी दिन सेलिब्रेट करते हैं, कौन सा इसमें से जो है डे नहीं है। अब एक चीज़ देखो, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, मैं आपको दो बताऊंगा, एक आंसर बताऊंगा, एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ूंगा। वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब होता है? पाँच जून को, ठीक है। वर्ल्ड विमेन डे, जिसे आप इंटरनेशनल विमेन डे भी आप कहते हैं, ये होता है आठ मार्च को। और वर्ल्ड हैबिटेट डे जो होता है, विश्व पर्यावास दिवस, ये अक्टूबर के अक्टूबर के फर्स्ट मंडे को हम सेलिब्रेट करते हैं, अक्टूबर के फर्स्ट मंडे को। ये कोई भी डे हो सकता है, मतलब कौन सी डेट भी हो सकती है, तो इसका मतलब फिक्स कौन सा नहीं है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा। This is not the fixed. Clear? आप मुझे अब कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे ये विश्व मैत्री फ्रेंडशिप डे कब होता है, फ्रेंडशिप डे कब होता है, ये वर्ल्ड वाला पूछा है इसने, ये आप बताएंगे। बड़े कस्मे वादे करते हो दोस्तों के साथ, तो ये बताएंगे आप, ठीक है, ये आप बताएंगे कौन से दिन होता है, कौन सी डेट को होता है ये वाला। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखिए, ये हाथ लगाने से आगे चला जाता है। सो, अगला क्वेश्चन देखो जी क्या कहता है। This is very very important question, ये कॉन्सेप्ट ही पूरा है, इस आर्टिकल में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट ही आ गया। तीन सौ तीन सौ बावन का, थ्री फिफ्टी टू का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आ गया, ध्यान से समझना है। तीन सौ बावन क्या है भाई, ये आपका नेशनल इमरजेंसी का पार्ट है, ये सबको पता है। तीन सौ बावन क्या है, नेशनल इमरजेंसी का पार्ट है, ठीक है। नेशनल इमरजेंसी तीन कारणों से लग सकती है, मैंने आपको बताया है क्या क्या। एक तो वॉर, लड़ाई हो गई, एक्सटर्नल एग्रेशन, बाहरी विद्रोह हो गया, और एक आपका आता है आर्म्ड रिबिलियन, सैन्य विद्रोह के कारण। क्लियर? इन तीनों कारण से जो है आपकी नेशनल इमरजेंसी लग सकती है। अब इसमें ध्यान से समझिए कि क्या होता है, ठीक है। It is proclaimed by the president, बिल्कुल ये राष्ट्रपति द्वारा ली जा सकती है, ठीक है। It should be approved by parliament within the two month, नहीं, मैंने आपको बताया था कि दो महीनों में नहीं करते, इसको एक महीने में करते हैं, तो दूसरा स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। जब आप ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, तो पहले आपको ऑप्शन में जाना होता है कि दूसरा कहाँ कहाँ पे है, तो दूसरा तो वन ऑप्शन में ही है, तो मतलब ए ऑप्शन तो नहीं बनेगा, ठीक है, तो और पांचवा भी नहीं बनेगा। फिर चलते हैं जी, it should be approved by parliament within one month, ये आपका बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, तो पहला सही है और तीसरा सही है। It should be approved by parliament by simple majority, मतलब क्या है, जब इसको लगाना होता है तो साधारण बहुमत से, ये गलत है जी, इसको हमेशा लगाते हैं आप दो बटा तीन मेजोरिटी से, टू बाय थर्ड, तो इसका मतलब पांचवा भी सही है, पहला, तीसरा और पांचवा सही है। It can be revoked by the simple majority, मतलब इसको जब हमने खत्म करना होता है तो साधारण बहुमत से हम खत्म कर सकते हैं, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, it can be revoked by two third of the parliament, majority of parliament, नहीं, सिंपल मेजोरिटी से खत्म कर सकते हैं, तो टू बटा थ्री की तो जरूरत ही नहीं है हमें।
It can be approved in the joint session of the parliament, ये कभी भी जॉइंट सेशन में नहीं जा सकती। तो इसका मतलब आंसर कौन सा बनेगा? पहला, तीसरा, पांचवा और छठा। ध्यान से समझ लो, पहला, तीसरा, पांचवा और छठा आंसर बनेगा। इसमें आंसर देखो क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बन जाएगा। One three five six is the right answer. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा, one three five six, answer is C option. Clear? देखिए काफी लोग जो है ऐसे क्वेश्चन देख के भाग जाते हैं, लेकिन जो भागेंगे वो डरेंगे और डरेंगे तो कुछ नहीं कर पाएंगे, बस यही है, ठीक है। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। जीएसटी, ये मैंने आपको आई थिंक अगर आपको याद होगा कि मैंने पिछले तीन चार क्लासेस में जीएसटी के बारे में बहुत कुछ बताया आपको। तो जीएसटी के ऊपर क्वेश्चन है, कौन सा अमेंडमेंट है, तो हम इसको बिना सोचे समझे टिक करेंगे। पहले तो 101 अमेंडमेंट एक्ट, यानी कि 101, 121वां अमेंडमेंट एक्ट था ये। लेकिन बिल अगर पूछा तो 122वां बिल था। और पहली स्टेट कौन सी थी? असम थी, जिसने ये लगाया था, ठीक है। और उसके बाद आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि कब लगा था, 1 जुलाई 2017 को। जीएसटी है क्या, जिसमें सारे के सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस, अप्रत्यक्ष कर को हमने मिला के एक टैक्स बना दिया गया है। तो एक टैक्स बना दिया है जिसके कारण जो है आपके एक टैक्स बना दिया गया है जिसके कारण जो है आपके टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगता। मार्केट में कंपटीशन की सिचुएशन बनती है तो और वो कंज्यूमर के लिए अच्छी है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बन जाएगा, राइट वन, डी ऑप्शन। चलिए जी, ये क्वेश्चन बताइए, बुर्ज खलीफा की जो हाइट है वो कहाँ पे है, कितनी है, सॉरी बुर्ज खलीफा है कहाँ पे? यह है दुबई के अंदर, दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट के अंदर, यूएई के अंदर है इसका, ठीक है। तो बुर्ज खलीफा की जो हाइट है वो कितनी है, 829.8 है, तो आप इसको 829 मीटर ही लिख देते हो, 829 मीटर। क्लियर हो गया जी आपको। आठ सौ उनतीस मीटर देखने को आपको मिलती है बुर्ज खलीफा। तो ये है जी बुर्ज खलीफा, यहाँ पे लिखा हुआ है इसने 828 मीटर बुर्ज खलीफा की है। शंघाई टावर 632 है। ये आपके टावर्स की हैं, जो आपके टावर्स जो वर्ल्ड के सबसे बड़े बड़े टावर हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, सबसे बड़ा टावर जो है हमारा बुर्ज खलीफा है, that is in the UAE. Clear हो गया आप लोगों को? सो आंसर इसमें ए ऑप्शन बन जाएगा, बुर्ज खलीफा। अब है जी अगेन हमारे कुछ क्विज क्विज देखने हैं जो हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किए थे, वही मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो अब बात करते हैं इन क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो फटाफट आंसर बताइए जी क्या होता है। The filtering of the blood through an artificial kidney. जब एक आप आर्टिफिशियल कृत्रिम किडनी वृक्क से ब्लड को प्यूरिफाई करते हो तो क्या इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? एटम बम जो है वो किस प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड है? एनिमल जो होते हैं ग्लूकोज कौन सी फॉर्म में एब्जॉर्ब करके रखते हैं? क्लोरोफिल के अंदर जो है वो कौन सा मेटल होता है? विनेगर के अंदर जो है वो कौन सा एसिड होता है, क्योंकि वही सोल्यूशन पूछ रहा है वे आपसे, ठीक है, विनेगर के अंदर, सिरका के अंदर। अगला क्वेश्चन है, जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे किसी भी मीडियम का, उसमें लाइट की स्पीड के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा? पेनिसिलिन को किसने डिस्कवर किया था? स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं?
और द सबसे लंबी बोन जो है हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर कौन सी है? एस्प्रिन का दवाई है ये एस्प्रिन, इसका केमिकल नेम क्या है? ठीक है, तो फटाफट आपको आंसर बताने हैं जी क्या क्या होता है। चलिए जी चलते हैं आगे। तो question number one, question number one से देखते हैं जी आपका क्या आंसर बनेगा। क्वेश्चन है the filtering of the blood through an artificial kidney is called. इसको क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है डायलिसिस, डायलिसिस। दूसरा है परमाणु बम जो है वो कौन से प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड होता है? न्यूक्लियर फिजन, नाभिकीय विखंडन के ऊपर परमाणु बम। एनिमल जो होते हैं ग्लूकोज कौन सी फॉर्म में यूज करके रखते हैं? ये ग्लाइकोजन की फॉर्म में। और मैंने आपको बताया था कि ग्लाइकोजन जो है वो जमा कहाँ पे होता है? हमारा लीवर में, यकृत में। एक मेटल बताओ जी क्लोरोफिल के अंदर कौन सी होती है? मैंने आपको बताया था मैग्नीशियम। मैग्नीशियम बिल्कुल सेंटर में देखने को आपको मिलता है मैग्नीशियम। विनेगर के अंदर क्या होता है? एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड। और पेपर में एसिटिक एसिड की जगह के ऊपर आपको क्या डाल सकता है वो? इथेनोइक एसिड भी डाल सकता है, इथेनोइक एसिड। क्लियर, याद रखिए इथेनोइक एसिड भी डाल सकते हैं। नेक्स्ट है स्पीड ऑफ लाइट जो है आपकी टेम्परेचर बढ़ाने से क्या हो सकता है इसके ऊपर? स्पीड ऑफ लाइट का फर्क क्या पड़ेगा? स्पीड ऑफ लाइट के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता, no change at all, no change. Clear. Penicillin को डिस्कवर किसने किया था? पेनिसिलिन को अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, पेनिसिलियम नोटेटम से। ये फंगस है पेनिसिलियम नोटेटम, ये फंगस है जी जिससे ये डिस्कवर किया गया था। स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं? अद्भुत स्ट्रेंजर जो है आपकी जिनॉन, जिनॉन को बोला जाता है स्ट्रेंजर गैस, और ये नोबल गैस है ये। सबसे लंबी बोन जो है हमारी ह्यूमन बॉडी में, जो हमारी जांग थाई की होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? Femur. Chemical name of aspirin is, aspirin दवाई है, इसका दूसरा नाम क्या है? Acetyl salicylic acid. Salicylic acid ही पेपर में मेनली आता है आपको, सैलिसिलिक एसिड। ठीक है, तो ये इसका नाम है। क्लियर हो गया आप लोगों को? ठीक है, so these are the questions जो आपको पता होने चाहिए और आई होप आपको अच्छे भी लगे होंगे। सो, ऐसे ही हम आगे पीछे दोनों डिस्कस किया करेंगे ताकि आपको एक अच्छा एक और मिलता जाए। ठीक है, सो, अगर क्लास अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और प्लस आपको ये सारे लेक्चर जो होते हैं हमारे Telegram channel doctor Vipan Goyal के नाम से मिलते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझसे फॉलो कर सकते हो, मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ यहाँ पे। प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, this one is a theory course, GS course, और ये वाला हमारा एमसीक्यू कोर्स है। आप दोनों परचेज कर सकते हैं। आज इसकी लास्ट डे है, जो भी डिस्काउंट इसके ऊपर मिलेगा आज लास्ट डे है इसका, ठीक है, तो ले लेना वहाँ पे डिस्काउंट जाके। तो अब आपको परचेज कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ StudyIQ ऐप के ऊपर। कोई डाउट आए तो आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। StudyIQ ऐप आप देखोगे होम पेज नजर आएगा, यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स है, व्यू ऑल के ऊपर बटन दबा देना, तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको ये वाला कोर्स नजर आएगा और लास्ट में आपको ये वाला कोर्स नजर आ जाएगा, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। जाइए जाके अपने कोर्स परचेज कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को आप एक नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जाइए। ठीक है, so thank you so much. And अगर आपको कोई पूछना है, बात पूछनी है, तो मैं यहाँ पे दो मिनट हूँ, तो आप पूछ सकते हैं।
हाँ नौ बजे जो होगा संडे को नौ बजे, संडे को नौ बजे आना मत भूलना, नौ ए एम संडे वाली क्लास बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगी हमारी। इसमें हम हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, एक अलग लेवल के ऊपर आपको एक फील आएगी कि हाँ हमने कुछ पढ़ा है। एटम बॉम्ब में फिज, एटम बॉम्ब में फिजन होती है, नाभिकीय, हाँ ये शायद मैं गलत बोल गया ना, इसमें जो है आपका, जो है आपका, एक सेकंड रुकिए, नहीं नहीं मैंने सही बोला यार, न्यूक्लियर फिजन होती है, नाभिकीय विखंडन है, एटम बॉम्ब लिखा हुआ है वहां पे। अगर हाइड्रोजन बम होता तो फ्यूजन होती, संलयन होता। चार्जेस वगैरह आप जाके देखो यार, वहाँ पे चार्जेस वगैरह देखो कि क्या है, हमारी ऐप के ऊपर जाओ और उस पर आपको आपके पता लगेगा, ठीक है। तो ये कोर्सेज आप परचेज कर सकते हो। आई uh, थिंक जो ये सब कुछ मिलेगा, पीडीएफ वगैरह, वीडियोस, लेक्चर सब मिलेंगे आपको। ये दोनों कोर्सेज के अंदर पीडीएफ भी है, दोनों कोर्सेज के अंदर जो है आपको वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे, ठीक है। अगर आपने परचेज करना है जाइए और वहाँ पे जाके देखिए जी क्या उसका प्राइस है, आप एक साल के लिए लेना चाहते हैं, दो साल के लिए लेना चाहते हैं। चलिए गाइज मैं अभी चलता हूँ, ठीक है। अगर आपको कुछ भी पूछना हो मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर देना। आज मैं इंस्टाग्राम पे एक्टिव रहूँगा काफ़ी, क्योंकि बच्चे बहुत मुझसे क्वेरी पूछते रहते हैं, खासकर आज वाले दिन जिस दिन लास्ट डे होता है, ठीक है। अदरवाइज़ तो रेगुलर आती है, लेकिन मैं आज रिप्लाई करूँगा वहाँ पे अगर आपको कोई भी डाउट होता है। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद। और Current Affairs वाली क्लास देखना मत भूला करो, सुबह चार बजे हम अपलोड कर देते हैं, सारा दिन पड़ी रहती है, सारा दिन पड़ी रहती है, लेकिन देख लिया करो वो, ठीक है। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद।